किसान आंदोलन की धमक और इस बार फिर केंद्र बिंदु है वो है दिल्ली। पिछली बार लंबा संघर्ष चला था और सरकार को झुकना पड़ा था। उसके बाद जहां तक मुझे याद आ रहा है कि प्रधानमंत्री जी की और होम मिनिस्टर की मीटिंग हुई थी डीजीपी सब के साथ, और ये कहा जाता है कि इंस्ट्रक्शंस ये था कि आप लोग अगर ठीक से काम कर रहे हैं तो फिर किसान दिल्ली तक पहुंचे कैसे। और उसके बाद आप अगर नज़र डालें तो कोई भी इस तरह का आंदोलन होता है तो सबसे पहले दिल्ली का जो बॉर्डर है वो सील कर दिया जाता है। अभी रितु सिंह धरने पे थी, वो छः तारीख को प्रदर्शन था, उस समय भी सिंघू बॉर्डर सील कर दिया है। अब सवाल है कि जब साहब इतने लोकप्रिय हैं, इतना प्रचंड बहुमत लाने का दावा कर रहे हैं, तो डेमोक्रेटिक कंट्री में ये प्रदर्शन से क्यों डरते हैं? किसानों की मीटिंग चल रही है, किसानों ने दिल्ली को ओर कूच किया है, दिल्ली और हरियाणा बॉर्डर, पंजाब बॉर्डर को सील कर दिया गया है। इस विषय पर बात करें कि आखिर जो आंदोलन है क्या-क्या मुद्दे हैं, और अभी किसानों के कुछ संगठन अभी इसमें शामिल नहीं हुए, उनकी मीटिंग चल रही है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संजीव पांडे साहब हैं, हरियाणा में रहते हैं, तो हरियाणा पंजाब का, पंजाब में इनकी पढ़ाई हुई है और तीन दशक से हरियाणा पंजाब की राजनीति पर, उसके आंदोलन पर, इसको सोशल कॉम्पिटिशन पर इनकी एक पैनी नज़र होती है। संजीव जी हैं, उनसे समझने की कोशिश कर रहे हैं कि फिर ये किसान आंदोलन क्यों इतने बड़े पैमाने पर शुरू हो रहा है, क्या है इसके पीछे लॉजिक, रीजंस क्या है?
देखिए, रीजंस तो लगभग वही हैं जो आज से दो साल तीन साल पहले या पिछले दस सालों से किसान की किसानों की जो मांग है, लगभग वही मांग पे फिर किसान आंदोलन शुरू हुआ है। और मुख्य मांग इनकी है कि स्वामीनाथन कमीशन की जो रिपोर्ट है उसको केंद्र सरकार ने लागू नहीं किया, एमएसपी पे कोई केंद्र सरकार का रवैया ढुलमुल है, और तीसरा ये कि जो किसानों को कारपोरेट जो कंट्रोल करने की कोशिश कर, कर रहे हैं और जिसमें सरकार की सहभागिता है, इसको किसान रोकना चाहते हैं। तो और ये बड़ी मांग है किसानों की, जो किसान यूनियन जो है। और दो एक छोटी सी मांग है कि जब किसान आंदोलन सिंघू बॉर्डर और इधर टिकरी बॉर्डर पे हुआ था तो उस दौरान कई किसानों पे मुकदमे दर्ज हुए थे। तो उस दौरान सरकार ने वादा किया था कि हम वो मुकदमों को वापस लेंगे, लेकिन वो मुकदमे आज तक वापस नहीं लिए गए।
हम्म।
तो उसके आलोक में ये आंदोलन शुरू हुआ है। और इसमें मैं एक बात बड़ा स्पष्ट करना चाहूँगा कि अभी इसमें कुछ ही किसान संगठन आए हैं।
हम्म।
हरियाणा के एक दो किसान संगठन हैं और दो एक पंजाब के किसान संगठन हैं। एक किसान संघर्ष समिति है जो सामान्य रूप से इनकी एक्टिविटी जो है अमृतसर, गुरदासपुर, जो पंजाब का जो माझा रीजन है उस एरिया में है, पंधेर इसके लीडर हैं किसान यूनियन के।
हम्म।
और हरियाणा से जो है भारतीय किसान यूनियन भगत सिंह ग्रुप, ये एक किसान यूनियन जिसका नेतृत्व चडूनी करते हैं, चडूनी से टूटा हुआ ग्रुप है, इनका कॉल है।
हम्म।
तो अभी ये तीन चार किसान संगठन ही अभी इसमें शामिल हुए हैं और इंटेलिजेंस के जो पुट है सरकार के पास कि ये करीब तीस से चालीस हज़ार किसानों ने पिछले सौ दिनों से रिहर्सल किया है दिल्ली कूच करने के लिए।
अच्छा, कहाँ पे रिहर्सल किया?
हाँ, और आ, पंजाब के अंदर, और नियर अबाउट दस हज़ार ट्रैक्टर्स हैं इनके पास जो दिल्ली कूच करने के लिए तैयारी कर रखी है। तो इस बार दिल्ली तक ना पहुँचे इसलिए इन्होंने क्या किया है कि जो पंजाब और हरियाणा की सारी सीमाओं को सील कर दी सील कर दिया है, सारे एंट्री पॉइंट इस समय चोक कर दिए हैं इन्होंने। आ, पंजाब से जो हरियाणा के अंदर जो मेन एंट्री होती है वो है शंभू बॉर्डर, अम्बाला डिस्ट्रिक्ट और पटियाला डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर है, और वो मेन रूट है जम्मू दिल्ली रूट, उसको टोटली इन्होंने बैरिकेटिंग कर दी है, कील लगा दिए हैं वहाँ पे, और वो दूसरे साइड में किसान बैठे हैं और इधर जो है पुलिस बैठी है।
हम्म। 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 अच्छा,
हाँ, इधर पंजाब में कैथल डिस्ट्रिक्ट में, पंजाब हरियाणा के कैथल में एक एंट्री होती है पटियाला डिस्ट्रिक्ट से, वहाँ पे भी पुलिस है। इधर अगर आप जींद और संगरूर के बीच एक एंट्री पॉइंट है, वहाँ पे भी काफ़ी बैरिकेटिंग की गई है। और इसी ढंग से जो फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट जो है, जो पंजाब के भटिंडा मानसा डिस्ट्रिक्ट से लगता है, वहाँ पे भी सारे सड़कों को सील कर दिया गया है कि कोई किसान हरियाणा की सीमा में एंटर ना कर पाए। सारे पुलिस बल तैनाती है। वो एकदम ऐसा लगता है कि फेंसिंग इस तरह से हो गया है कि जैसे भारत पाकिस्तान की सीमा हो, कि हाँ, कि पाकिस्तान ही जो है लोग इन्फिल्ट्रेट इंडिया में कर रहे हैं, तो जैसे हमारे बीएसएफ के जवान चौकस होते हैं वैसे हरियाणा पुलिस को चाक चौबंद किया गया है।
बॉर्डर है।
अब सवाल ये उठता है कि जो किसानों ने जो कॉल दिया है, उस कॉल से पहले चंडीगढ़ के अंदर एक मीटिंग हुई जिसमें केंद्र सरकार तीन मंत्रियों को केंद्र सरकार ने भेजा और पंजाब के सीएम उसमें मध्यस्थ बने हुए थे भगवंत मान, और वो किसान संगठनों से मीटिंग हुई। किसान संगठनों ने अपनी मांग रखी, इन्होंने अपील की कि आप उस मार्च को कैंसिल करो जो दिल्ली मार्च है, वो नहीं माने, कहे कि पहले आप इस पर कंक्रीट बताओ।
हम्म।
आज फिर एक मीटिंग होने वाली है दिल्ली चंडीगढ़ के अंदर ही, तीन मंत्री जाएंगे, जो जानकारी अभी तक आई है उसमें नित्यानंद राय, पीछे जो मीटिंग हुई थी उसमें नित्यानंद राय भी थे, पीयूष गोयल साहब थे और एक शायद अर्जुन मुंडा थे, तीन मंत्री थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन मंत्री गए थे किसानों से बातचीत करने के लिए, कोई हल नहीं निकला था। फिर तीन मंत्री आज जा रहे हैं शाम को चंडीगढ़ मीटिंग करने के लिए। इस बीच आम आदमी पार्टी जो वहाँ की सरकार है उसने अपना बीच से पीछा कर लिया, वो किसानों के साथ खड़े हो गए कि भैया हम तो पंजाब के किसानों के साथ हैं, और आम आदमी पार्टी को ये सूट भी करता है, इलेक्शन है और ये इलेक्शन में क्यों किसानों से दुश्मनी मोल लेंगे।
अच्छा,
तो अब जो है किसान संगठन और बीजेपी के जो केंद्रीय प्रतिनिधि हैं, जो सेंटर से जो मंत्री गए हैं, वो बात करेंगे, क्या हल निकलता है वो शाम को पता चल जाएगा, शाम को छः सात बजे। लेकिन जो सबसे बड़ी बात ये है कि मेन किसान यूनियन पंजाब के अभी नहीं आए हैं, जिसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो बहुत बड़ा किसान है, जैसे यहाँ एसकेएम,
अच्छा, एक बार एक बार बताइए, बॉर्डर सील कर दिया है तो आम लोग जो आना जाना होगा,
उनको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लोग उधर से जो कल परसों जो आ रहे थे, हाँ नहीं नहीं, वो सारा अभी बहुत बुरा हाल है।
बहुत लोग एयरपोर्ट आते हैं दिल्ली।
अभी तो आप समझ लीजिए कि लोग उतर उतर कर गाड़ियों से पैदल हरियाणा की सीमा में आ रहे हैं, उधर गाड़ी छोड़ रही है उनको, कोई टैक्सी वाला है वो गाड़ी छोड़ रहे हैं, ऐसे वीडियोस काफ़ी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं।
हाँ।
और चंडीगढ़ जाने वालों के लिए भी रूट डाइवर्ट किया गया है कि अम्बाला से आप शाहबाद जाइए, यमुनानगर जाइए, यमुनानगर से फिर पंचकूला होकर चंडीगढ़ जाइए। इस समय चंडीगढ़ जाने में, में भी काफ़ी परेशानी होगी जिस ढंग से बैरिकेडिंग पंजाब बॉर्डर पे किया गया है।
हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि ये जो आने जाने वालों की सहूलियत तो ख़राब हुई है, प्लस मतलब कि ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट ये है कि एक सप्लाई लाइन है, इंपॉर्टेंट सप्लाई लाइन है ये नॉर्थ इंडिया का, पंजाब से आगे जम्मू भी आपकी सप्लाई जाती है, और वो लगातार अगर आप देखिए तो पिछले तीन सालों में बहुत डिस्टर्ब रहा है।
हम्म। हम्म।
नॉर्थ इंडिया की तरफ, जम्मू की तरफ इंपॉर्टेंट रेल लाइन पंजाब से गुजरती है, हाईवेज सारे जो है पंजाब से गुजरती है। आप पंजाब को माइनस नहीं कर सकते। हिमाचल में भी जाना है तो आपको पंजाब से ही होके जाना पड़ेगा। अगर शिमला तो जाते हुए तो आप पंचकूला में चल जाएंगे, लेकिन शिमला जाने के लिए भी पंजाब जाना पड़ेगा।
हम्म।
पंजाब का जो है चालीस किलोमीटर का स्ट्रेच आता है, उसके बाद ही आप हरियाणा में फिर घुसेंगे, हरियाणा से पंजाब में घुसेंगे, पंजाब से फिर हरियाणा में घुसेंगे, फिर शिमला जाएंगे।
वही समझने की कोशिश कर रहा था कि लोग कहते हैं कि आंदोलनकारी से परेशान होते हैं, या तो सरकार के एक्शन से आम पब्लिक परेशान।
देखिए, एक इम्पोर्टेंट सवाल है कि आखिर ये आंदोलन क्यों हो रहे हैं, सरकार आंदोलन की जड़ में क्यों नहीं जाती?
हम्म।
हम तो बहुत आसानी से कहते हैं कि आंदोलनकारियों का लोगों को परेशानी हो रही है, लेकिन जो आंदोलन कर रहे हैं उनकी परेशानी को हम कितना समझ रहे हैं, जो अन्नदाता हैं उनकी परेशानी को कितना समझ रहे हैं।
हम्म। एकदम।
आप ये देखिए कि वो एमएसपी की बात हो रही है कि बाईस चौबीस फसलों पे एमएसपी मिलती है, देश के दो तीन राज्यों में एमएसपी मिलती है, बाकी किसी राज्य में नहीं मिलती है। और जिन दो राज्यों में एमएसपी मिलती है उसमें भी एमएसपी, फुल एमएसपी सिर्फ धान और गेहूं पे है, बाकी किसी चीज़ों पे एमएसपी सरकार घोषणा कर देती है, खरीद केंद्र नहीं बनते हैं।
जरा एक हमारे हमारे दोस्तों को बहुत यंगस्टर भी हैं और शहरी लोग भी हैं, एमएसपी समझाइए जरा सा,
देखिए, एमएसपी एक होता है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है, हाँ, सपोर्ट प्राइस सरकार देगी।
मिनिमम सपोर्ट प्राइस।
और ये क्यों दिया गया था कि उन्नीस सौ साठ के दशक में, उन्नीस सौ साठ के दशक में आ, आ, जब देश में ग्रीन रेवोल्यूशन के क्रांति का nehru ने एक विजन दिया था, आपका क्राइसिस आ गया था देश के अंदर, अन्न नहीं था, तो अन्न नहीं होने के बाद यह था कि किसान ज़्यादा ज़्यादा उत्पादन करें, आपको दूसरे देशों की तरफ हाथ फैलाना पड़, पड़ रहा था। तो nehru जी का एक विजन था कि देश को आपने जो है आत्मनिर्भर अन्न के दिशा में बढ़ाना है।
हम्म। हम्म।
तो nehru ने जी ने भारतीय खाद्य निगम की स्थापना करवाई। उस समय nehru जी के, nehru जी या nehru जी के जस्ट बाद ही हुआ था, मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं याद है। और एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन का गठन किया गया था, जिसमें कि एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस आम जनता को मिले, किसानों को मिले, ताकि वो फसल का प्रोडक्शन करने के लिए उत्साहित हों। अगर उनका फसल का प्रोडक्शन का कीमत नहीं मिलेगी तो क्यों उत्पादन करेंगे? और अगर आप नहीं उत्पादन करेंगे तो उस समय देश में अनाज का संकट था। तो ये इसीलिए किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए मिनिमम सपोर्ट की आप जब मार्केट में लाएंगे तो आपको उचित मूल्य मिलेगा ताकि आपको नुकसान ना हो।
हम्म।
हाँ, तो ये एक सिस्टम था।
नुकसान ना हो।
22 फसलों पे दिया जाता है, 22 फसलों पे दिए जाने के बावजूद देश भर में ईमानदारी से किसी भी सरकार ने इसको लागू नहीं किया। पंजाब हरियाणा में ईमानदारी से लागू हुआ। एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड यहाँ बहुत ही स्ट्रांगली काम किया पंजाब के अंदर और हरियाणा के अंदर। हरियाणा उन्नीस सौ तो किसान यहाँ समृद्ध भी है, 4 एकड़ 5 एकड़ का किसान भी हमारे यहाँ के 25 एकड़ के किसानों से ज़्यादा समृद्ध है अगर बिहार उत्तर प्रदेश के ले लेंगे तो।
इसलिए किसान थोड़ा समृद्ध भी हुए।
और बिहार में तो हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं वो तो इतना वो नहीं, वो तो इतने समझदार मुख्यमंत्री हैं और इतने बड़े इंजीनियर हैं कि उन्होंने तो क्या किया कि एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड ही खत्म कर दिया, मंडी सिस्टम ही खत्म कर दिया कि जाओ बाजार में जिसको तुमको जो जितना कीमत मिलता है औने पौने दाम में बेच के आ जाओ।
मंडी खत्म कर दे। हम्म।
बिहार एक ऐसा स्टेट है जो हमारे इंजीनियर मुख्यमंत्री हैं जो कहते हैं कि हम टेक्नोलॉजी और साइंस के क्षेत्र में बहुत महारत हासिल है, उन्होंने ऐसा महारथी किया कि बिहार की किसानी को तबाह कर दिया।
हम्म।
तो पंजाब और हरियाणा के किसान इसीलिए आप देखते होंगे कि सबसे ज़्यादा जागरूक हैं, सबसे ज़्यादा एग्रेसिव हैं।
हम्म।
और देखिए मसला सिर्फ पंजाब हरियाणा का नहीं है, पिछले 10 दिनों में पूरे ग्लोबल जो आ, फार्मर अनरेस्ट सामने आया है। यूरोप के अंदर Germany, France, Poland, Netherland, Denmark, Norway, सब जगह किसान सड़कों पे है। जिस ढंग से यहाँ किसान आपको ट्रैक्टर पर नजर आ रहे हैं, वैसे ही हजारों किसान वहाँ ट्रैक्टर लेकर सड़कों पे हैं। उनकी भी सेम प्रॉब्लम आ रही है यूरोप के अंदर भी। उन्होंने सेम डिमांड रखा है, उन्होंने सेम डिमांड रखा है कि इनपुट कॉस्ट बढ़ गया है, फर्टिलाइजर की कीमतें बढ़ गई, हमारी कीमतें हर चीज़ में जो है हमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा है, उस हिसाब से हमें आमदन नहीं है। ऊपर से क्लाइमेट चेंज के नाम पे किसानों पे तरह तरह की शर्तें यूरोप में डाली जा रही है। और साथ में उनका ये भी कहना है कि आप सस्ता इंपोर्ट करते हो, हमारे किसान मारे जा रहे हैं। तो सस्ता इंपोर्ट करने का मतलब है कि उसमें जैसे हमारे यहाँ के भी बहुत सारे एग्रीकल्चरिस्ट बार बार कहते हैं कि एक्सपोर्ट करो, एक्सपोर्ट करो, एक्सपोर्ट करो, तो आपके एक्सपोर्ट के कारण वहाँ जो कीमतें गिरती है तो वहाँ के किसानों में अनरेस्ट है। तो ये जो सारी चीज़ें जो ग्लोबल रूप से जो फार्मर्स के अंदर जो एक अनरेस्ट आ रहा है, क्लाइमेट चेंज के कई कंडीशन छोटे किसानों पर डाल रहे हैं कि आप गाय नहीं पालोगे, आप भैंस नहीं पालोगे, इसके कारण मीथेन गैस का बड़ा उत्पादन होता है, क्लाइमेट को नुकसान हो रहा है।
हम्म।
ये सारी चीज़ें यूरोप के किसानों पर डाला गया, वो सड़कों पर आ गए, यूरोपियन पार्लियामेंट को सरेंडर करना पड़ा उनके सामने। अभी 3 दिन पहले की बात है कि हम आपसे बात करेंगे।
हम्म।
फ्रांस में सारे सड़कों को जाम कर दिया था, जर्मनी में सारी सड़कों को जाम कर दिया था किसानों ने।
अभी सिर्फ ग्लो हम पंजाब को नहीं आइसोलेशन में देखें, अभी आप पूरा मीडिया को, आप वेस्टर्न मीडिया को देखिए, यूरोप के अंदर जो फार्मर मूवमेंट्स अभी हुआ है पिछले 20 दिन में, उसके कारण वो हर देश की सरकार भी सरेंडर की है उसके सामने, वो किसानों से बातचीत कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और यूरोपियन पार्लियामेंट में ब्रुसेल्स को भी, जो यूरोपियन पार्लियामेंट का जो मेन सेंटर है, वहाँ पे भी किसानों ने घेराव कर लिया, ट्रैक्टर लेके सारे सड़कों पे खड़े हो गए, सेम इंडिया की तरह। जैसे अभी आप देख रहे हैं ना कि सड़कें ले, नहीं नहीं, वो, वो भी वो इंडिया से सीखे नहीं है, ट्रैक्टर ट्रैक्टर और वो किसान वहाँ भी आंदोलन टाइम टू टाइम करते रहे हैं।
इंडिया से सीख ली क्या है?
चूंकि हम लोगों के सामने इतनी सूचनाएं नहीं आती है, हम ये कह सकते हैं कि हम उनसे कुछ सीखे हैं, हमसे वो कुछ सीखे हैं।
हम्म।
निश्चित रूप से दो साल जब किसानों ने यहाँ भारत में आंदोलन किया, दो साल पहले जब कुंडली बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर पर किया, तो यूरोप भी इसको देख रहा था और उन्होंने देखा कि कैसे सामूहिक रूप से खड़ा होकर कैसे आंदोलन किया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
वो आंदोलन उन्होंने वहाँ पे यूरोप में खड़ा किया। लेकिन देखिए वहाँ पे सरकार सुन रही है किसानों को, किसानों से बातचीत कर रही है।
हम्म।
यहाँ सरकार जो है सड़कों पे कील ठोक रही है कि किसानों को कैसे रोका जाए।
हम्म। वो भी इतनी शक्तिशाली सरकार।
इतनी शक्तिशाली सरकार। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात है कि किसानों को ये बहुत बड़ा डर है कि जैसे आदिवासियों की जमीन छीनी गई है, वैसे ही देश के कुछ पूंजीपति घराने उनकी जमीन को छीनने की कोशिश कर रहे हैं। वर्ल्ड में जो लैंड बैंक जो डेवलप करने के लिए जो कॉरपोरेट घराने आए हैं और जिन्होंने लाखों एकड़, दो दो लाख एकड़, तीन तीन लाख एकड़ में कॉरपोरेट एग्रीकल्चर करना है और जो किसानों को उसमें मजदूर बना के, लेबर बना के रखना है, इस रणनीति पे भारत में काम होने लगा है, जिसमें देश के तीन चार बड़े कॉरपोरेट घराने सरकार के साथ मिलकर साजिश कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, सबका जमीन खरीद लो,
जमीन खरीद लो या आपको मजबूर कर देंगे बेचने के लिए।
हम्म।
आपको खेती इतना घाटा कर, एमएसपी क्यों खत्म कर रहे हैं? एमएसपी इसीलिए तो खत्म कर रहे हैं। वो एमएसपी इसलिए खत्म कर रहे हैं कि किसान का सौदा इतना घाटे का हो जाए कि वो जमीन बेच के भाग जाए।
हम्म।
फर्टिलाइजर कॉस्ट बढ़ गया। अभी किसान का ये कहना है कि हमारा इनपुट कॉस्ट बढ़ गया, उससे फर्टिलाइजर कॉस्ट बढ़ गया। अब आप कहते हो सब्सिडी दे रहे हैं, सरकार बड़े कागजों में लंबे लंबे दावा करती है कि हम सब्सिडी दे रहे हैं, लेकिन सब्सिडी जब आप सरकार जब दे रही है तो वो पचास किलो वाला यूरिया पैंतालीस किलो का कर दिया, क्या आप सब्सिडी दे रहे हो?
हम्म। हम्म।
नकली बीज दे रहे हो, नकली आपने किसानों को नुकसान करने के लिए नक, ये डिमांड ये भी है कि नकली बीज, नकली जो कीटनाशक दवाइयाँ जो सप्लाई हो रही है उसको रोका जाए। तो ये जो सारी चीज़ें जो किसानों की खेती को तबाह करने के लिए जो आपने पूरी रणनीति बना रखी है, तो उससे किसान है आज नहीं तो कल वो खेत और ज़मीन छोड़ के भागेगा।
हम्म।
पंजाब और हरियाणा के एक और है, इसलिए कॉरपोरेट का इंटरेस्ट है यहाँ पे इस दोनों स्टेटों में।
हम्म।
यहाँ का एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है, हर जगह मंडी बनी हुई है। तो सरकार चाहते, कारपोरेट चाहते हैं कि ज़मीनों पे भी कब्जा कर लो और इन मंडियों पे भी कब्जा कर लो, सब इंफ्रास्ट्रक्चर बना बनाया मिल जाए।
हम्म।
जैसे अदानी जी जो है एयरपोर्ट को बना बनाया सरकार से एयरपोर्ट ले लेते हैं, बना बनाया सरकार का रेलवे लाइन खुद अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, बड़े बड़े उनके, हाँ
चौधरी चरण चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लेके भारत रत्न दिए ना।
भारत रत्न। <laughs> तो ये ये जो ये जो स्थिति आ गई है ना, इस परिस्थितियों में मेरा ये मानना है कि किसानों की जो मांग है उसके प्रति सरकार गंभीर इसलिए भी नहीं है कि कॉरपोरेट प्रेशर है।
किसानों का वोट चाहती है तो किसानों का वोट एमएसपी नहीं देना चाहती। स्वामीनाथन को अगर आप भारत रत्न दे रहे हो तो स्वामीनाथन साहब के जो रिकमेंडेशन है उसको भी मान लो। असली भारत रत्न तो स्वामीनाथन के लिए ये होगा कि स्वामीनाथन कमीशन की जो रिपोर्ट है उसको सरकार मान ले। भारत रत्न से भी बड़ा, बहुत बड़ा अवार्ड है। स्वामीनाथन जी के भारत रत्न से भी बड़ा अवार्ड है कि आप किसानों को जो स्वामीनाथन ने कहा था कि इनको जो ये चीजें मिलनी चाहिए, एमएसपी को लेकर भी कई रिकमेंडेशन किया था, कैसे इनपुट कॉस्ट, आउटपुट कॉस्ट।
बॉर्डर सील करना कोई उपाय है?
नहीं नहीं, मैं वही तो कह रहा हूं कि बॉर्डर सील करना तत्कालिक उपाय है।
हम्म।
आप दुनिया को क्या मैसेज देना चाह रहे हैं?
वहीं बैठ जाए अगर महीनों भर तो इसका मतलब पंजाब हरियाणा बंद हो जाए।
मैं उनको कोई फर्क नहीं, नहीं, उन, नहीं, पंजाब हरियाणा बंद नहीं होगा। जो आपका जो एक जो बहुत ग्लोबल पावर आप बनना चाह रहे हैं, आप जो पूरी दुनिया के इन्वेस्टमेंट को भारत में लाना चाहते हैं, कौन इन्वेस्टमेंट लेके यहाँ आएगा जहाँ पे सड़कें ही बंद है? आप देख लीजिए तीन साल चार साल में कितनी बार इस देश के अंदर इंटरनेट बंद रहा है। आप जो है डिजिटल इंडिया कर रहे हो और आपको एक एक स्टेट में महीनों महीनों इंटरनेट बंद करना पड़ता है, सिर्फ इसलिए कि आंदोलन चल रहा है। तो आप इस चीज़ को तो देख नहीं रहे हो। अब एक झूठा श्वेत पत्र पार्लियामेंट में लाके कि मनमोहन सिंह की सरकार में ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, मनमोहन सिंह सरकार में महंगाई बहुत बढ़ती रही, मनमोहन सिंह सरकार में बैंकों में लूट हो गई।
अब सस्ता कहाँ सस्ता कहाँ?
नहीं नहीं, सस्ता हो गया, चार सौ रुपये किलो लहसुन खरीद रहे हैं, सस्ता तो हो ही गया है। तो ये मतलब कि झूठ पत्र एक लाके आप किसी को झूठा बोल बोल के बदनाम कर रहे हो कि बैंकों की हालत खराब हो गई, बैंकों की हालत खराब हो गई। मनमोहन सिंह के टाइम में कितने लोन दिए गए और कितने लोन को आपने माफ किया है, अगर यही डाटा आप अगर ईमानदारी से ले आओ तो आपको पता चल जाएगा।
हम्म।
खुद ही तो पार्लियामेंट में बोल रहे हो कि दस लाख बारह लाख करोड़ रुपया जो है राइट ऑफ कर दिया हमने। अंदरूनी खबर यह है कि पच्चीस लाख करोड़ रुपया आपने राइट ऑफ कर दिया। तो बैंकों के खाते से वो पैसे को निकाल देने से बैंकों का पैसा तो वापस नहीं आ गया ना।
हम्म। हम्म।
अनिल अंबानी साहब दो लाख करोड़ लेके गए, बैंकों तो को वापस नहीं किया। हाँ, बैंकों के खाते से आपने डिलीट कर दिया, बैंकों के खातों को हेल्दी दिखाने के लिए।
बट्टा खाता।
हाँ, शरीर को हेल्दी दिखाने के लिए किसी को किडनी खराब है तो किडनी निकाल के फेंक दीजिए, नया किडनी लगाइए ही नहीं। तो वो बैंकों का हालत इन्होंने कर दिया है। तो मेरा ये मानना है कि हर फ्रंट पे जिस ढंग से ये सरकार कर रही है, तो ये सरकार जो है अपने आप को कर रही है।
हम्म।
भारत रत्न आप चुनावों के टाइम में आप दिए जा रहे हो लगातार, खटाखट खटाखट कर्पूरी ठाकुर को दे रहे, दे दिया आपने, चरण सिंह को दिया, स्वामीनाथन जी को दिया, नरसिंह राव जी को दिया, नरसिंह आडवाणी जी को दिया।
अडवाणी जी।
चलिए, आडवाणी जी और नरसिंह राव जी जो हैं, दोनों का योगदान उस समय हिंदू मंदिर आंदोलन में बड़ा इंपॉर्टेंट योगदान था।
<laughs>
आडवाणी जी ने आंदोलन को खड़ा किया और नरसिंह राव ने आंदोलन को जिंदा रखने के लिए आंख मूंद लिया था, यही योगदान था।
हम्म।
तो चलिए, वो तो बीजेपी का बनता था, लेकिन चरण सिंह को जो दिया सिर्फ तीन चार सीटों के लिए, चरण सिंह से कोई प्रेम नहीं मुझे नजर आया है।
हम्म।
चरण सिंह को अगर देना होता तो दो हज़ार चौदह के बाद ये क्यों चुप रहे? दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस के बीच चरण सिंह को ये दे देते भारत रत्न।
अच्छा जयंत आते हैं किसान पृष्ठभूमि से ही आते हैं।
कर्पूरी ठाकुर जी को ये दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस के बीच कर्पूरी ठाकुर इनको क्यों नहीं याद आए? ये कर्पूरी ठाकुर तब याद आए हैं, कर्पूरी ठाकुर जब बिहार में जातीय जनगणना हो गया, तभी कर्पूरी ठाकुर याद आए ना।
हर इलेक्शन में कुछ हम्म।
कह रहे सैंतीस परसेंट अति पिछड़ा है, और पिछड़ा मिला के पैंसठ परसेंट है। तो वोट बैंक की कहीं पॉलिटिक्स हो रही है ना, कर्पूरी ठाकुर के प्रति आपका प्रेम नहीं है। तो मेरा ये मानना है कि जो पूरा का पूरी जो स्थिति बनी हुई है उस परिस्थितियों में जो है सरकार जो है सरकार एक तरफ तो कह रही है चार सौ पार, दूसरी तरफ आपके जो है आप बैरिकेड लगा रहे हो सड़कों पे।
हम्म।
अरे भाई, इतनी बड़ी सरकार के लिए जो खुद मान रही है कि 175 लाख करोड़ रुपया सरकार कर्जे में चलेगी, मतलब कि इतना कर्ज बढ़ा इस सरकार के टाइम में, ये व्हाइट पेपर में नहीं दिखाया। तो 175 लाख करोड़ रुपया अगर आपने कर्जा ही ले लिया तो दो चार दस लाख बीस लाख करोड़ रुपया किसानों को दे दो उसमें से।
हम्म। हम्म। किसान के नाम पर कर्जा ले लिया लेकिन
हाँ, आपने 25 लाख 20 लाख करोड़ रुपया कारपोरेट को दे दिया, किसानों को एक लाख दो लाख करोड़ तीन लाख करोड़ रुपया के एमएसपी पे देने में आपको परेशानी हो रही है। क्यों हो रही है भाई? आप एक बात बताइए, जो किसान देश में सारे लोगों को अनाज दे रहे हैं उसके लिए आप दो लाख तीन लाख करोड़ रुपया दे नहीं रहे हैं। बाकी देश के आप पूरे बजट में देखिए कि किसानों को क्या मिला है।
हम्म।
पूरे बजट में आपने कारपोरेट टैक्स में तो कमी कर दी, इस बजट में भी जाते जाते पूंजीपति मित्रों के लिए, किसानों के लिए आप क्या लेके आए? आप दो एकड़ ढाई एकड़ के जोतदार को चार हजार रुपया पाँच हजार छः हजार रुपया दे के आप क्या दिखाना चाहते हो? छः हजार रुपया में आज क्या हो गया? फर्टिलाइजर और टोटल लेबर की और बाकी जो कॉस्ट बढ़ा है उससे छः हजार रुपया से किसी मार्जिनल फार्मर को क्या बेनिफिट मिलेगा? जो किसान का जो डिमांड है कि आप इनपुट कॉस्ट को या तो कम करो, जो हमारे जो खेती में जो महंगाई बढ़ रही है उसको कंट्रोल करो, और उसके बाद जो हमें जो आउटपुट जो है हमारा जो है जो प्राइस जो है वो सही बढ़िया प्राइस मिले बाजार में, वो दोनों चीज़ देने के लिए सरकार तैयार नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि ये जो अन्नदाता है इनकी बातों को इनको आज नहीं तो कल समझ में आएगा।
हम्म।
140 करोड़ का देश है, आबादी वाली देश है, जहाँ पे किसान नहीं होंगे तो इस देश के लोग अनाज कहाँ से खाएंगे, कहाँ से आप इंपोर्ट करेंगे? और इंपोर्ट करेंगे तो वो भी आजकल ग्लोबल वार ऐसा चल रहा है कि सारा लैंड रूट, सारा ट्रैफिक, सारा ट्रैफिक जो है इतना डिस्टर्ब हो गया है कि हर चीज़ महंगी हो रही है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ रहा है।
डिस्टर्ब्ड है।
अगर आप रसिया यूक्रेन से आज गेहूं मंगाना चाहेंगे तो रेड सी डिस्टर्ब है, आपके ही दो तीन जहाज़ों पे हौथी विद्रोहियों ने अटैक कर दिया है। तो आज की डेट में अगर आप सोचते हैं कि हम अपनी इतनी बड़ी आबादी को इंपोर्ट करके खिला लेंगे तो ये भी संभव नहीं है।
हम्म।
आपके पास पेट्रोल नहीं है, आपके पास डीजल नहीं है, अस्सी परसेंट डीजल और पेट्रोल आप इंपोर्ट करते हैं। आज आपको सोचना पड़ रहा है कि कहीं पेट्रोल और डीजल महंगा ना हो जाए अगर ये मूवमेंट तेज ज़्यादा हुआ, जिस ढंग से रेड सी पे हौथी विद्रोहियों का अटैक हो रहा है, सी रूट जिस ढंग से ईरान और यमन के जो विद्रोही हैं ईरान समर्थित, जिस ढंग से सी रूट को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो अब आपका चार हज़ार किलोमीटर और लंबा रूट लेके जितने भी शिपिंग कंपनियाँ हैं अपने जहाज़ को डाइवर्ट कर रही हैं, तो ऑटोमेटिक एक ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगा।
हम्म सप्लाई।
रेड सी का रूट और स्वेज का चार हज़ार किलोमीटर का एक्स्ट्रा पड़ रहा है रूट, और उसके कारण महंगाई तीस से चालीस परसेंट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गया है।
चार हज़ार किलोमीटर।
तीस से चालीस परसेंट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ने के कारण यह आशंका जताई जा रही है कि अगर ये लड़ाई ज़्यादा बढ़ गई तो पेट्रोलियम और डीजल की कीमतें बढ़ेगी। अभी क्या हुआ, अभी लेटेस्ट हुआ कि रेड सी डिस्टर्ब होने के कारण आपने American petrol import, American energy import बंद कर दिया पिछले महीने। क्यों बंद किया? रेड सी डिस्टर्ब था तो वो जो दूसरे रूट से जो अमेरिकन एनर्जी आ रहा था वो बहुत महंगा पड़ रहा था, तो इतना महंगा आप खरीद नहीं सकते थे, आपकी क्षमता नहीं है, आपका सारा जो है डॉलर जो है वो डॉलर में पेमेंट करना है, आपका सारा बैलेंस खराब हो जाएगा, जो आप पेमेंट करते हैं उसका बैलेंस ही खराब हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
इन्होंने पिछले महीने ही अमेरिकन एनर्जी को बंद करके, अमेरिकन पेट्रोल और गैस बंद करके इराक, यूएई से अपने इंपोर्ट को बढ़ा लिया है, ताकि वो रेड सी के रूट को नहीं पड़ता, रेड सी रूट पे उधर जाने की जरूरत नहीं पड़ती, उससे ये अपना आप तेल मंगवा रहे हैं।
हम्म।
तो अब ये देखिए कि ग्लोबल अनसर्टेनिटी है, उसमें 140 करोड़ के देश, देश को, 140 करोड़ की आबादी वाले देश को खाने के लिए खाद्य सुरक्षा चाहिए। खाद्य सुरक्षा कौन देगा?
स्टेट
कोई दूसरे देश का किसान नहीं देगा, आपका अपना किसान देगा। और अब अपने किसान को ही मारने के चक्कर में हो। आप चाहते हो कि अदानी जी सारा कॉरपोरेट खेती कंट्रोल कर लें, वही अपने हिसाब से गोदाम में अनाज रखें, जब मर्जी होगा तो अनाज निकालेंगे, जब मर्जी होगा तो उसको बाहर एक्सपोर्ट कर देंगे और भारत की जनता भूख से मरते रहे। तो ये एक जो है ना, ये किसानों का मसला सिर्फ नहीं है, देश के 140 करोड़ की आबादी का मसला है। और ये मसला तब खुद सरकार ही बोलती है कि हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा भूखमरी है, 80 करोड़ जनता को हम 5 किलो अनाज दे रहे हैं। तो 5 किलो अनाज अगर आज भारत के किसान अगर मर जाएंगे तो 5 किलो अनाज आप कहाँ से लाएंगे?
हम्म।
यूक्रेन से लाएंगे कि रसिया से गेहूं ला के यहाँ इंपोर्ट करके आप 80 करोड़ की आबादी को खिलाएंगे? आप तो खुद ही कहते हैं कि 80 करोड़ आबादी को हम अनाज दे रहे हैं और 2028 तक प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं, और मोदी की गारंटी में उसको शामिल किया गया है। नेहरू जी ने ऐसी गारंटी नहीं दी थी। नेहरू जी ने हर, नेहरू जी को बार बार नाम लेते हैं प्रधानमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी नेहरू का 1950 से लेके 60 तक का कार्यकाल दें। नेहरू ने ये कभी नहीं कहा था कि हम 5 किलो अनाज देके गारंटी लेके लोगों को भूखमरी से रोकेंगे।
तो ग्रीन
नेहरू ने तो कहा कि देश को हम इतना बड़ा ग्रीन रेवोल्यूशन देंगे कि कोई भी बंदा भूखा नहीं मरेगा, अपने औकात से खाएगा, अपने इनकम से खाएगा।
हम्म।
आपने देश को उस स्थिति में ला दिया कि आप कह रहे हो कि हम मोदी की गारंटी है कि 5 किलो अनाज हम दे रहे हैं। ये मोदी की गारंटी में प्रधानमंत्री जी बोलते हैं। तो यही नेहरू और मोदी का अंतर है किसानों को लेकर भी, कि नेहरू ने हीराकुंड डैम बनाया, नेहरू ने भाखड़ा डैम बनाया किसानों को लेकर, फिर उसके बाद एग्रीकल्चर प्राइस को लेकर एफसीआई बनाया गया, 60 और 62 में बनाया गया था।
नेहरू ने
उस समय शायद मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है, नेहरू जी जिंदा थे, नेहरू जी अगर इंदिरा गांधी ने आगे बढ़ाया और इंदिरा गांधी के टाइम में अन्न संकट आया था, और जो उस समय जो फिर ग्रीन रेवोल्यूशन जो इस देश के अंदर आया और नेहरू का जो एक विजन था कि क्योंकि जब पार्टीशन हुआ था तो मैक्सिमम कैनाल इरिगेशन वाला जो लैंड था वो पाकिस्तानी पंजाब को चला गया था, इंडियन पंजाब, राजस्थान और हरियाणा का जो पार्ट था उस समय, चूँकि हरियाणा उस समय पंजाब में ही था, छियासठ में अलग हुआ, तो उस पूरे पार्ट को कैसे फर्टाइल किया जाए और जो रिफ्यूजी आए थे उनको बसाया गया उत्तराखंड तक, और उसको किस ढंग से इस बेल्ट को एग्रीकल्चर का एक मतलब कि बोन हब शामिल किया।
फूड को चलिए उस लिगेसी को इंदिरा गांधी ने बढ़ाया। हब,
यहाँ का बासमती आपको एक्सपोर्ट करते हैं किसान, उत्तराखंड से लेके पंजाब तक का जो बासमती है ईरान जाता है, पूरा मिडिल ईस्ट जाता है। कम से कम दस हज़ार करोड़ रुपया जो है आपका एक्सपोर्ट बासमती का है, दस हज़ार करोड़ रुपए का एनुअल, हाँ, हरियाणा पंजाब से सिर्फ।
हरियाणा पंजाब।
और आप जो है वो कहते हैं कि वो ज़मीन बासमती का जो है किसान से छीन के अपने मित्रों को दे दे, हाँ, बासमती एक्सपोर्ट कहते हो,
<laughs> तो हम लोग जो खरीदते हैं अभी, मान लिया अभी जो सौ डेढ़ सौ का खरीदते हैं वो कितना मिलेगा फिर?
वो तो फिर उनकी मर्जी होगी कि वो अपने हिसाब से फिक्स करेंगे,
पाँच सौ का होगा
कुछ भी कर देंगे। अभी भी उनके रिटेल स्टोर में जाइए ना, अभी भी उनके रिटेल स्टोर में जाइए, मुकेश अंबानी जी के कई रिटेल स्टोर बने हुए हैं, आप उसमें जाइए ना, जो मक्की का आटा आपको बाजार में परचून की दुकान पे बीस रुपए में दे रहा है ड्यू टू किसान, वो सौ रुपये किलो बेच रहे हैं, डेढ़ सौ रुपये किलो बेच रहे हैं।
और पाँच किलो आना। हम्म, हाँ, पैकेट बढ़िया रहता है ना,
हाँ हाँ, एक एक सेब जो है बाजार में आपको मिल जाएगा पंद्रह रुपये में, बीस रुपये में, लेकिन वहाँ दो सेब मिलेगा डेढ़ सौ रुपये में।
उस, उस सेब खाने के बाद थोड़ा अमीरियत महसूस होता है।
हाँ, तीन तीन सौ रुपये किलो सेब मिल रहा है। आप देख ही रहे हैं ना। तो ये जो सारी स्थिति जो आई है, ये रिटेल स्टोरों में ही इनका जाके देख लीजिए।
हम्म,
ये जो पूंजीपतियों के रिटेल स्टोर में जो फूड आइटम्स बिक रहा है, ये देश का मिडिल क्लास जो बहुत इस समय राष्ट्रवादी मिडिल क्लास को सोचना चाहिए कि ये किसान अगर जिंदा रहेंगे तभी इनका राष्ट्रवाद भी जिंदा रहेगा। भोजन जब मिलेगा दोनों टाइम तीनों टाइम बढ़िया से सस्ता भोजन मिलेगा तभी। अभी तो अरविंद केजरीवाल ने अब बिजली का फ्री कर दिया तो मिडिल क्लास उसके पीछे नाच रहा है। ये फैक्ट है ना कि बिजली का बिल अरविंद केजरीवाल ने फ्री कर दिया, बस फ्री कर दिया तो केजरीवाल ने छीन लिया ना एमसीडीबी और विधानसभा तो पहले ही छीन लिया था।
हम्म,
तो इस देश के मिडिल क्लास जो बहुत ही मौके के हिसाब से अवसरवाद को अपनाता है और राष्ट्रवादी है, तो राष्ट्रवाद भी तभी जिंदा रहेगा जब इस देश का हर किसान मजदूर मजबूत होगा।
महँगा पड़ेगा। नहीं, महँगा पड़ेगा ना, वो कैसे खाएगा वो?
हाँ, वही तो कह रहा हूँ कि जिस दिन अदानी साहब अंबानी जी के कंट्रोल में चला गया ना, तो उस दिन मिडिल क्लास जो है वो भी पाँच किलो अनाज पे सरकार से मांगेगा कि हमारा भोजन नहीं चल रहा है, पाँच किलो अनाज दो, इतनी महँगाई बढ़ जाएगी।
चलिए, तो संजीव जी शुक्रिया। और संजीव जी हैं, पूरा रिसर्च करके आते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान दिया, दलितों आदिवासियों को आरक्षण दिया, पिछड़ों को आरक्षण का प्रावधान किया, महिलाओं को समान अधिकार दिया, तो nehru ने उसको लागू किया, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, पब्लिक सेक्टर यूनिट बनाया बगैर किसी गारंटी के। nehru ने कभी कोई गारंटी नहीं दी, चुपचाप काम करते रहे हैं और बड़े-बड़े पब्लिक सेक्टर बने, जहाँ पे हम सब तमाम जैसे लोग, हमारे से पहले जनरेशन के लोग मुफ्त में शिक्षा पाया, नौकरियाँ पाई। मोदी जी को गारंटी देनी पड़ती है सबको बार बार। आप कार में चलेंगे तो उसमें भी आवाज़ सुनाई देता है, ये मोदी की गारंटी है। तो गारंटी क्यों देनी पड़ रही है, सोचिएगा जरूर।
जी।
Nehru की जब एक बात आ रही है तो मैं एक चीज़ और बता रहा हूँ कि देश में जितने भी टॉप का एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है,
हम्म हाँ।
पंजाब में है, राजस्थान में है, हाँ, पंतनगर है, आप चले जाइए बिहार में है आपका समस्तीपुर में, आप ये देखिए कि देश भर में, साउथ में भी, वो 1950 से उस विजन पे काम शुरू हुआ, 70 तक बड़े बड़े एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी बनाए गए और सिर्फ यूनिवर्सिटी का बिल्डिंग नहीं खड़ा किया गया, बेस्ट साइंटिस्टों को लाया गया, बेस्ट साइंटिस्टों को ला ला के कहा गया कि इस इंस्टीट्यूशंस को मजबूत करो और देश को आत्मनिर्भर बनाओ।
पूसा पूसा समस्तीपुर पूसा। हम्म हम्म। कैसे प्रोडक्टिविटी बढ़े?
और और वही एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियों के जो साइंटिस्टों के जो बनाए हुए अलग अलग बीज हैं, उसी से देश का आपका जो उत्पादन बढ़ा, प्रोडक्शन बढ़ा, आम लोगों को भोजन मिलना शुरू हुआ, सस्ता अनाज मिलना शुरू हुआ। और उसी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो नेहरू ने कुछ नहीं किया, जो प्रधानमंत्री जी के भाषा में, उसी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियों पर इसमें पूंजीपतियों की नज़र है कि हम कुछ ना करें, यूनिवर्सिटी को कब्जा कर लें, इनके साइंटिस्टों को कंट्रोल कर लें और इनका जितना भी ब्रेन है उसको हम वर्ल्ड मार्केट में बेचें अपने प्रॉफिट के लिए।
<laughs> वो भी कैप्चर कर। हम्म।
ये प्लान है इनका।
जैसे आईओसी में जो लोग बड़े बड़े पोजीशन पर होते हैं बाद में प्राइवेट सेक्टर में चले जाते हैं।
आप देखिए कि इसरो हो, आईएससी हो, जितने भी जो आपके ओएनजीसी हो, इसके जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसका सबसे ज़्यादा फायदा कौन उठा रहा है आप जाके देख लीजिए, आपको सब नज़र आ जाएगा इस देश के अंदर कि इसका इंफ्रास्ट्रक्चर का सारा फायदा इस देश के प्राइवेट सेक्टर उठा रहा है।
चलिए तो ये था विशेष AmbedkarNama। मोदी ने गारंटी देनी पड़ रही है और नेहरू ने कभी कोई गारंटी नहीं दी। देखते रहिए AmbedkarNama। शुक्रिया।